आज इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट सर्कुलर के बारे में बात करने वाले हैं। हाँ जी, Central Board of Direct Taxes ने एक सर्कुलर इशू किया है, circular number 12/2020। Circular issue किया गया है 20th May 2020, मतलब लेटेस्ट अपडेट है एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन, section 269SU के बारे में, जो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। एक बहुत बढ़िया रिलैक्सेशन जो कि काफ़ी सारी रिप्रेजेंटेशंस के बाद Central Board of Direct Taxes ने अनाउंस की हैं इस सर्कुलर के द्वारा। आइए देखते हैं क्या रिलैक्सेशंस हैं। सबसे पहले सर्कुलर का सब्जेक्ट देख लेते हैं। सब्जेक्ट क्या है? Clarification in regard to prescribed electronic modes under section 269SU of the Income Tax Act 1961। हाँ जी, तो 269SU में जो इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स के मोड्स प्रिस्क्राइब्ड हैं उनके बारे में ये सर्कुलर बात करता है। आइए देखते हैं सर्कुलर के बारे में और क्या है। In further to the declared policy objective of the government to encourage digital transactions move towards a less cash economy. हाँ जी, ये एक डिक्लेयर्ड ऑब्जेक्टिव है गवर्नमेंट का कि हमें इस इकोनॉमी को क्या बनाना है, एक digital economy, एक cash less economy. इसी पॉइंट को ध्यान में रखते हुए income tax में एक नया सेक्शन डाला गया था, section 269SU, जो कि बात करता है for having facility of prescribed payment for those businesses having gross receipts of more than 50 crore. हाँ जी, उन बिजनेसेस को यहाँ पे सर्कुलर के अंदर स्पेसिफाइड पर्सन्स क्लासीफाई किया गया है in the immediate preceding year. तो section 269SU की एप्लीकेबिलिटी उन पर्सन्स के ऊपर लगती है जिनका gross receipts in a financial year 50 crore से ज़्यादा है। हाँ जी, तो उसके बाद एक और नोटिफिकेशन इशू की गई, नोटिफिकेशन नंबर 105/2019, 30 दिसंबर 2019 को, जिसमें तीन Electronic मोड्स के पेमेंट प्रिस्क्राइब किए गए, जहां पे पहला मोड था debit card powered by RuPay, उसके बाद दूसरा था यूपीआई और तीसरा था UPI as per quick response code. ये तीन पेमेंट्स नोटिफाई किए गए रूल्स के द्वारा और वहाँ पे ये लिख दिया गया कि ये आपको section 269SU की compliance के लिए तीनों फैसिलिटीज़ आपको अपने कस्टमर्स को देनी पड़ेगी। अब समस्या क्या आई? समस्या प्रिस्क्राइब्ड है यहाँ पे पॉइंट नंबर 2 में of CBDT circular. Point number 2 आइए देखते हैं क्या कहता है। Representations have been received stating that the above requirement of mandatory facility for payment through the prescribed electronic mode is generally applicable in B2C businesses. यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन CBDT को ये मिली कि बहुत सारी ट्रांजैक्शंस जो B2C nature की होती हैं वहाँ पे ये प्रिस्क्राइब्ड Electronic Modes नॉर्मली उनके लिए लगा दिया जाए, क्योंकि जो B2B transactions होती है, जो B2B business की ट्रांजैक्शंस होती हैं, वो तो normally bank to bank channels के थ्रू या तो NEFT या RTGS से ऑलरेडी हो रही हैं। यहाँ पे b2b में आपको क्लैरिफाई कर देता हूँ b2b transactions का मतलब क्या है। b2b transaction का मतलब ये है जो एक सेलर बायर को बेचेगा तो बायर भी उसको अपने बिजनेस पर्पज में ही यूज़ लेगा। Business purpose in the sense या तो वो उसको अपनी बिजनेस एक्टिविटी में यूज़ कर लेगा या फिर वो उसको आगे सप्लाई करेगा, आगे सेल करेगा। बी टू सी ट्रांजैक्शन वो ट्रांजैक्शन होती है जहाँ पे कस्टमर ने उसको बाय किया है अपने खुद के पर्सनल कंजम्पशन के लिए। तो जो b2b ट्रांजैक्शन है वहाँ पे नॉर्मली पेमेंट जो है वो इलेक्ट्रॉनिक मोड से ही किया जाता है। क्यों? क्योंकि income tax में और भी सारे प्रावधान हैं, जैसे आप कोई भी बिजनेस का खर्चा दस हज़ार से ऊपर cash में नहीं कर सकते, तो ये सेक्शंस ऑटोमेटिकली 269SU की compliance करवा रहे थे कि जो b2b ट्रांजैक्शन है वह वो normally as per the business trend in the Indian economy banking channel के थ्रू या तो एन ई एफ टी या आर टी जी एस या फिर और किसी बैंकिंग चैनल के थ्रू नॉर्मली हो रहे थे। Mandating such businesses to provide the facility for accepting payment through prescribed electronic modes would cause administrative inconvenience and impose additional cost. हाँ जी, b2b ट्रांजैक्शन में ये तीन तरह के एडिशनल इलेक्ट्रॉनिक पेमेंट्स को और इम्पोज कर देने से यहाँ पे जो है एक एडिशनल एडमिनिस्ट्रेटिव इनकन्वीनियंस अराइज हुई बड़े बिजनेसेस के लिए और उनके ऊपर एक एडिशनल कॉस्ट भी आई। क्यों? क्योंकि जब भी ट्रांजैक्शन होती है, जब भी उनके अकाउंट में यूपीआई क्यूआर कोड के थ्रू अमाउंट आ रहा तो, तो एक ट्रांजैक्शन में particular amount, for example let's say 20,000 से ऊपर अगर कोई अमाउंट है तो वहाँ पे बैंकिंग चार्ज, ट्रांजैक्शन चार्ज, अ, जो है वो बैंक रिकवर कर रही थी, पाँच रुपये, दस रुपये, बीस रुपये। तो ये जो है ये एडिशनल कॉस्ट इम्पोज हो रही थी उस बिजनेसमैन के ऊपर जो 269SU कंप्लाई कर रहा है। अब क्या बेनिफिट दिया गया है? ये बेनिफिट मेंशन है पॉइंट नंबर 3 ऑफ द CBDT circular. आइए देखते हैं पॉइंट नंबर 3 क्या कहता है। पॉइंट नंबर 3 कहता है, in view of the above it is hereby clarified that provisions of section 269SU of the act will not be applicable. हाँ हाँ जी, एक कैटेगरी ऑफ पर्सन्स को 269SU की एप्लीकेबिलिटी से बाहर निकाल दिया गया है, उनको 269SU की एप्लीकेबिलिटी की रिलैक्सेशन दे दी गई है। कौन वो पर्सन है, आइए देखते हैं। To a specified person having only B to B transaction, that is no transaction with retail customers. वो बिजनेसेस जहाँ पे मेजॉरिटी ट्रांजैक्शंस, कौन सी ट्रांजैक्शंस हैं, b2b ट्रांजैक्शंस, और जहाँ पे रिटेल कस्टमर या कंज्यूमर की ट्रांजैक्शंस ना के बराबर हैं। If at least 90% of the aggregate of all amount received during the previous year, including amount received for sale, turnover gross receipt are by any mode other than cash. यहाँ पे एक और कंडीशन ये है कि आप 269SU से बाहर जा सकते हैं जहाँ पे आपकी सिर्फ b2b ट्रांजैक्शंस हैं, बट आपकी 95% ट्रांजैक्शन मिनिमम बैंकिंग चैनल के थ्रू होनी चाहिए। That is atleast 95% of the aggregate amount received in a financial year should be by any mode other than cash. मतलब आपको कम से कम आपकी जो ग्रॉस रिसीट्स हैं उसका मिनिमम 95% नॉन कैश एक्सेप्ट करना है, that is through any banking channel. तो ये प्रिस्क्राइब्ड, ये बहुत बड़ा बेनिफिट दिया गया है हमें सर्कुलर में और ये यहाँ पे मेंशन किया गया है ये बेनिफिट। तो ये था हमारा वीडियो 269SU पे जो लेटेस्ट CBDT ने सर्कुलर इशू किया है और एक बहुत बढ़िया रिलैक्सेशन दी गई है, स्पेशली उन बिजनेस को जहाँ पे ट्रांजैक्शंस, बैंकिंग ट्रांजैक्शंस बहुत ज़्यादा हैं और मिनिमम काउंट करती हैं 95% of total receipts. Thank you for watching this video, thanks a lot. हम लाते रहेंगे आपके लिए ऐसे ही बहुत सारे interesting videos. Thank you, bye.